Delhi के Shaheen Bagh आंदोलन की परतें लगातार खुलती जा रही हैं। आपको जानकर हैरत होगी कि जिस Shaheen Bagh में धरने पर बैठे लोगों को हम एनआरसी के विरोध में बैठा समझ रहे थे, उसी Shaheen Bagh में आंदोलन के वक्त आतंकी भी आए हुए थे। पुलिस सूत्रों के मुताबिक जून 2020 में गिरफ्तार खालिस्तानी लिबरेशन फ्रंट का सदस्य लवप्रीत उर्फ राजकुमार ने पूछताछ में यह बड़ा खुलासा किया है कि वो Shaheen Bagh आंदोलन के दौरान 3 से 4 दिन तक Shaheen Bagh में रुका था। उसके साथ पंजाब के कई और लोग Shaheen Bagh आए थे। सूत्रों के मुताबिक लवप्रीत बागीचा सिंह नाम के एक शख्स के कहने पर Shaheen Bagh आया था और साथ में बागीचा सिंह भी मौजूद था। बागीचा सिंह पहले आतंकवाद के आरोप में गिरफ्तार हो चुका है, लेकिन जिस दौरान वो Shaheen Bagh आया था उस पर कोई केस नहीं था। दिल्ली दंगों की जांच कर रही दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल अब इनकी मौजूदगी की एंगल को खंगाल रही है कि आखिर ये Shaheen Bagh में करने क्या आए थे। जून में गिरफ्तार लवप्रीत और उसके साथ और कौन-कौन लोग आए थे, किससे मिले और मकसद क्या था, ये अभी सामने आना बाकी है। आपको बता दें कि जून 2020 में दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने महीनों चले खुफिया ऑपरेशन के बाद आतंकी संगठन खालिस्तान लिबरेशन फ्रंट के 3 सदस्यों को गिरफ्तार किया था। इन तीनों के नाम थे मोहिंदर पाल सिंह, लवप्रीत सिंह, गुरजेत सिंह। इन तीनों पर आरएसएस, बजरंग दल और शिवसेना के नेताओं की हत्या करने की साजिश रचने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के अनुसार खबर मिली थी कि खालिस्तान लिबरेशन फ्रंट का मेंबर मोहिंदर पाल सिंह दिल्ली में आतंकी वारदात की साजिश रच रहा है। इस इनपुट पर टीम गठित की गई और 15 जून को मोहिंदर को गिरफ्तार किया गया था। इस क्रम में लवप्रीत की भी गिरफ्तारी हुई थी। जाहिर है Shaheen Bagh आंदोलन का असली सच अब सब लोग जानना चाहते हैं। आखिर इस कथित आंदोलन का मकसद क्या है, दुनिया के सामने आना ही चाहिए। local vocal के लिए प्रशांत त्रिपाठी की रिपोर्ट। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।